हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने चंडीगढ़ से कुरुक्षेत्र में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर आधुनिक राजस्व अभिलेख कक्ष का उद्घाटन किया। राजस्व अभिलेख कक्ष का उद्घाटन होने के साथ ही कुरुक्षेत्र जिले में राजस्व के मामले में सभी रिकॉर्ड ऑनलाइन हो गए हैं। कुरुक्षेत्र के प्रत्येक गांव कस्बे को ऑनलाइन किया गया, जिसके चलते कुरुक्षेत्र निवासियों को अपने मकान, जमीन से संबंधित सभी सरकारी दस्तावेज ऑनलाइन उपलब्ध हो सकेंगे। उधर सिरसा में सीएम मनोहर लाल और डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने राजस्व रिकॉर्ड रूम का उद्घाटन किया। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए यह उद्घाटन किया गया। अब एक क्लिक पर उपलब्ध जमीन का रिकॉर्ड उपलब्ध होगा। इस दौरान सिरसा में कैबिनेट मंत्री रणजीत सिंह चौटाला, बीजेपी नेता गोविंद कांडा, जजपा जिला अध्यक्ष सरबजीत मसीता, डीसी अनीश यादव सहित कई अधिकारी उनके साथ मौजूद रहे। मुख्यमंत्री मनोहर लाल यमुनानगर के दौरे पर रहे। इस दौरान सीएम ने कहा कि प्रदेश में भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल किया जा रहा है। भ्रष्टाचारी कोई भी हो उसे सहन नहीं किया जाएगा। पूर्ववर्ती सरकारों में जहां भ्रष्टाचार चरम सीमा पर था, पूर्व मुख्यमंत्री तक को जेल की हवा खानी पड़ी। हरियाणा में भ्रष्टाचारी कोई भी हो सख्त सजा दी जा रही है। उधर हरियाणा के डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला यमुनानगर के एक गांव में शादी समारोह में पहुंचे। मीडिया से बातचीत करते हुए डिप्टी सीएम ने कहा, उन्हें उम्मीद है कि लोकसभा में कृषि बिल रद्द होने के बाद किसान अपने अपने घरों को लौट जाएंगे। हरियाणा के राजस्व रिकॉर्ड को ऑनलाइन करने के बारे में उन्होंने कहा, हरियाणा की जनता बधाई की पात्र है। देश में हरियाणा आज पहला राज्य बन गया है जिसने अपने 18 करोड़ 70 लाख डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं। कृषि कानूनों को वापस लिए जाने के बाद हरियाणा के परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा का किसानों की मांगों को लेकर अजीबोगरीब बयान सामने आया। दरअसल मूलचंद शर्मा के अनुसार आंदोलन के दौरान मारे गए किसानों की मौत पर मुआवजा और नौकरी मांग करने वालों को मांगने का अधिकार है, लेकिन उनकी मांग को पूरा करना सरकार के हाथ में है। यही नहीं, परिवहन मंत्री के अनुसार कानूनों को वापस लेने से पहले संगठन ने सभी छोटे बड़े बीजेपी नेताओं से चर्चा की थी, तभी कोई फैसला लिया गया। रामविलास शर्मा रविवार को सोनीपत में एक निजी समारोह में शामिल होने पहुंचे। इस दौरान 3 कृषि कानून वापस लेने के दौरान पीएम की तारीफ करते हुए नजर आए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये साहसिक कदम है, उन्होंने ये तमाम बातें कही। उन्होंने कहा, पीएम मोदी ने देश हित के लिए ये 3 कृषि कानून बनाए थे और अब देश हित में ये बड़ा फैसला वापस ले लिया गया है।
प्रदेश में कोरोना के मामलों में उतार चढ़ाव जारी है। कभी कोरोना के कम मामले प्रदेश के सामने आते हैं तो कभी कोरोना के मामलों का ग्राफ ऊपर चला जाता है। बीते 24 घंटों में कोरोना के 16 नए मामलों की पुष्टि हुई। वहीं 4 मरीजों ने कोरोना को मात दी है। गुरुग्राम से कोरोना के सबसे ज्यादा 9 मामले सामने आए। वहीं पंचकुला से 4, फतेहाबाद से 2 और फरीदाबाद से 1 केस सामने आया। हालांकि राहत की बात यह रही कि प्रदेश के 18 जिलों में कोई नया मामला सामने नहीं आया। स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 में हरियाणा ने देश भर में दूसरा स्थान हासिल किया है। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने हरियाणा को सम्मान दिया। प्रदेश के 7 शहरों को पुरस्कार मिला। इनमें गुरुग्राम, रोहतक और करनाल को मिला गोल्ड अवार्ड, पंचकुला, फरीदाबाद और नीलोखेड़ी को सिल्वर अवार्ड और अंबाला शहर को कांस्य अवार्ड मिला। प्रदेश को मिले इस सम्मान के लिए मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने सभी प्रदेशवासियों को बधाई दी है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के परिणामों की घोषणा हो चुकी है, जिसमें करनाल को गोल्ड और नीलोखेड़ी कस्बा को सिल्वर अवार्ड मिला है। इस उपलब्धि के लिए स्वच्छ भारत मिशन हरियाणा के वाइस चेयरमैन सुभाष चंद्र और जिला उपायुक्त निशांत कुमार यादव ने नागरिकों और शहर को साफ सुथरा रखने वाले सफाई कार्यकर्ताओं को बधाई दी है। तो वहीं दूसरी तरफ रोहतक शहर को भी गोल्ड अवार्ड मिला है। उधर दूसरी ओर गोहाना पहुंचे कांग्रेस के राज्यसभा सांसद दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने कृषि कानून वापस लेने के फैसले पर बीजेपी सरकार पर निशाना साधते हुए किसानों की 3 कृषि कानूनों की लड़ाई जायज थी, ये साबित हो गया है। प्रधानमंत्री ने जो तीनों कृषि कानून को वापस लेने का जो फैसला लिया है, एक साल से चल रहे किसान आंदोलन में भाग लेने वाले किसानों की जीत है, जो 700 के करीब किसान शहीद हुए उनको समर्पित है। वहीं शुरू से बीजेपी के नेता किसानों को लेकर अनाप शनाप बयान देते रहे हैं। हाल ही में भ्रष्टाचार के मामले में हरियाणा लोक सेवा आयोग में उच्च अधिकारी द्वारा 90 लाख की रिश्वत लेने के मामले में सीबीआई की जांच की मांग की गई है। इस दौरान दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने यह भी कहा कि इस मामले की निष्पक्ष जांच के लिए सीबीआई जांच की मांग करता हूं, ताकि जो लोग जुड़े हैं वो सब के सब सामने आ सकें। किसी के पास करोड़ रुपए के पेपर लीक करवा सकता है तो किसी के पास लाख रुपए हैं। और वहीं आपको बताएं कि उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि मांग पूरी ना होने तक ये आंदोलन जारी रहेगा। केंद्र सरकार के 3 कृषि कानूनों के खिलाफ आंदोलन की अगुवाई करने वाले किसान संगठनों के समूह संयुक्त किसान मोर्चा ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम एक खुला पत्र लिखा है। संयुक्त किसान मोर्चा के पत्र के जरिए एमएसपी समेत अपनी 6 मांगे पीएम मोदी के सामने रखी गई हैं। साथ ही कहा गया है कि सरकार को तुरंत किसानों से वार्ता बहाल करनी चाहिए और किसानों ने यह भी कहा कि जब तक इन मांगों पूरा नहीं किया जाता उनका आंदोलन यूं ही जारी रहेगा। उधर किसानों ने इस पत्र में लिखा कि देश के करोड़ों किसानों ने 19 नवंबर 2021 की सुबह राष्ट्र के नाम अपना संदेश सुना। हमने गौर किया कि 11 राउंड वार्ता के बाद आपने द्विपक्षीय समाधान की बजाय एक तरफा घोषणा का रास्ता चुना, लेकिन हमें खुशी है कि आपने तीनों कृषि कानून को वापस लेने की घोषणा की है। हम उम्मीद करते हैं कि आपकी सरकार इस वचन को जल्द से जल्द पूरी तरह निभाएगी।
वहीं इस खुले पत्र में किसानों ने आगे लिखा कि आप भली भांति जानते हैं कि 3 काले कानूनों को रद्द करना इस आंदोलन की एकमात्र मांग नहीं है। संयुक्त किसान मोर्चा ने सरकार के साथ वार्ता की शुरुआत से ही 3 और मांगे उठाई थी। उधर सोनीपत में सिंघू बॉर्डर पर संयुक्त किसान मोर्चा की बैठक हुई, जिसमें किसान नेताओं ने आंदोलन की आगामी रणनीति को लेकर चर्चा की। बैठक में तय किया गया कि 26 नवंबर को आंदोलन की वर्षगांठ पर दिल्ली की सभी सीमाओं पर किसानों का जमावड़ा होगा और इसी के साथ ही जहां से किसान अपनी लंबित मांगों को लेकर पीएम मोदी को एक पत्र लिखेंगे। उधर सोनीपत के कुंडली सिंघू बॉर्डर पर स्थित किसान आंदोलन ऑफिस में संयुक्त किसान मोर्चा कोर कमेटी के सदस्यों की बैठक हुई। बैठक के बाद किसान नेताओं ने कहा कि प्रधानमंत्री ने सिर्फ घोषणा की है, अभी तक ये कानून रद्द नहीं किए गए हैं। वहीं किसान नेताओं ने कहा कि अभी उनकी मांगे पूरी नहीं हुई। अभी एमएसपी पर कानून मरने वाले किसानों को सम्मान और जिन किसानों पर मुकदमे दर्ज हुए हैं उनको वापसी की मांग अभी भी बाकी है। उधर गुरुग्राम में देश की पहली फोर्टिफाइड चावल बनाने की लैब शुरू की गई। अब देश में सभी लोगों को पोषण युक्त फोर्टिफाइड चावल मिल सकेंगे। सरकार ने इसकी शुरुआत की है। देश की पहली गुणवत्ता नियंत्रण लैब की शुरुआत गुरुग्राम से केंद्रीय राज्य मंत्री अश्विनी चौबे ने की है। फोर्टिफाइड चावल में जरूरी सूक्ष्म पोषक तत्व, विटामिन और खनिज की मात्रा को कृत्रिम तरीके से बढ़ाया जाता है। सरकार ने लोगों के स्वास्थ्य को देखते हुए इस फोर्टिफाइड राइस की शुरुआत की है। यह प्रशिक्षण अनुसूचित जाति समुदाय के शोधकर्ताओं को ओपीयू आईवीएफ के क्षेत्र में अच्छे वैज्ञानिक करियर को सुरक्षित करने में मदद करेगा। लोहारू में सिंचाई एवं जन स्वास्थ्य विभाग के मुख्य सचिव ने अधिकारियों के साथ बैठक की, जिसमें उन्होंने अधिकारियों को आदेश देते हुए कहा कि विभाग की सभी परियोजना निर्धारित समय अवधि में पूरी की जाएगी और हर गांव में किसानों को सूक्ष्म सिंचाई के बारे में प्रेरित किया जाए। उधर पाठ्यक्रम निदेशक डॉक्टर मनोज कुमार सिंह ने कहा कि इस कार्यक्रम के दौरान हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक जैसे 8 विभिन्न राज्यों से 11 प्रतिभागियों को प्रशिक्षित किया जाता है। उधर सिरसा जिले में धान की बम्पर आवक शुरू हो चुकी है, जिसको लेकर सिरसा की अनाज मंडी में धान की ढेरियां लगी हुई हैं, जिसको लेकर शनिवार को धान की खरीद नहीं की गई। इस दौरान किसानों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ा। जिला प्रशासन और मार्केट कमेटी जल्द ही मंडी में धान के उठान की व्यवस्था ठीक करवाने का दावा कर रहे हैं। फिलहाल सिरसा मंडी में अब तक 12 लाख क्विंटल से ज्यादा धान की आवक हो चुकी है। उधर राई के औद्योगिक क्षेत्र में सरकार के प्रदूषण नियंत्रण के प्रयासों की अनदेखी करते हुए देर शाम फैक्ट्रियों के बाहर कूड़े को आग लगाई जा रही है। जहरीला धुआं आसपास के कॉलोनी वासियों के लिए परेशानी का सबब बन गया है।
वहीं वायु प्रदूषण को रोकने के लिए प्रशासन को और सरकार की तरफ से सख्त निर्देश दिए गए हैं, लेकिन डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के दिशा निर्देशों का उल्लंघन सरेआम हो रहा है। क्षेत्रवासी लोगों का कहना है कि यह कूड़ा औद्योगिक क्षेत्र के लोग जलाते हैं, जिससे वो बेहद दुखी और परेशान है। सरकार प्रशासन को इस ओर तुरंत कदम उठाना चाहिए। उधर झज्जर के राजकीय स्कूल में चल रही जिला स्तरीय स्कूली शतरंज प्रतियोगिता 2 दिन तक चलेगी। इस प्रतियोगिता में 3 आयु वर्ग हैं, जिसमें अंडर 14, 17 के बच्चे भाग लेंगे, जिसमें जिला स्तरीय प्रतियोगिता में विजेता खिलाड़ी राज्य स्तरीय होने वाली प्रतियोगिता में भाग लेंगे। वहीं इस प्रतियोगिता में शिक्षा विभाग के द्वारा कुल 32 तरह के स्कूली खेलों का आयोजन किया जा रहा है। वहीं खेल कोच ने कहा, प्रतियोगिता में शिक्षा विभाग के द्वारा विजेता खिलाड़ियों को प्रोत्साहन राशि दी जाती है, जो प्रतिभावान बच्चों को आगे बढ़ाने में बहुत ही ज्यादा मदद करती है। वहीं लगातार सब्जियों के दाम आसमान छू रहे हैं, तो वहीं टमाटर भी अब और ज्यादा लाल हो गया है। बल्लभगढ़ सब्जी मंडी की बात की जाए तो लोगों को टमाटर 100 रुपए किलो के हिसाब से मिल रहा है, तो वहीं टींडा 140 रुपए किलो के दर से बिक रहा है। उधर कैथल के बीच बाजार में दिन दहाड़े सोने के आभूषण छीनने के मामले में कैथल पुलिस ने अज्ञात के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। बता दें कि दिन दहाड़े बाजार में एक लुटेरा महिला के सोने के आभूषण छीनकर फरार हो गया था। शातिर जब अपनी मोटरसाइकिल लेकर भाग रहा था तो पटेल बाजार के अर्जित नामक युवक ने मोटरसाइकिल के सामने खड़े होकर उसकी मोटरसाइकिल को रोका और धक्का मारा, जिससे मोटरसाइकिल नीचे गिर गई और अपराधी मौके से वहां छोड़कर फरार हो गया। युवक की बहादुरी की पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। उधर बल्लभगढ़ में आदर्श नगर स्थित विनायक नर्सिंग होम में स्वास्थ्य विभाग की टीम ने छापेमारी और अवैध तरीके से गर्भपात करने वाले 3 लोगों को हिरासत में लिया। स्वास्थ्य विभाग की टीम ने डॉक्टर सहित 3 अन्य स्टाफ को रंगे हाथों गर्भपात करने के आरोप में गिरफ्तार किया और आगे की कार्रवाई को शुरू किया। उधर फतेहाबाद में एसपी सुरेंद्र सिंह भोरिया ने 5 इंस्पेक्टरों सहित 43 पुलिस कर्मचारियों का तबादला किया। बताया जा रहा है कि एंटी नारकोटिक्स सेल के इंस्पेक्टर विक्रम जोशन को जाखल थाना प्रभारी बनाया गया। वहीं जाखल थाना प्रभारी विजेंद्र सिंह को टोहाना शहर थाना प्रभारी लगाया गया। एसपी ने तबादले के आदेश तुरंत प्रभाव से लागू करने के आदेश जारी किए। उधर पानीपत में देह व्यापार की शिकायत मिलने पर पुलिस ने शनिवार देर शाम शहर के 6 सपा सेंटर्स पर छापा मारा। पुलिस ने छापेमारी के दौरान मौके से 6 लड़कियों सहित एक सपा संचालक को हिरासत में लिया। वहीं एक लड़की और सपा संचालक को अंसल सुशांत सिटी 2 से हिरासत में लिया गया, जबकि बाकी 4 लोगों को सेक्टर 25 के मेगा मॉल बेसमेंट में बने सपा सेंटर से काबू किया गया। मामले में सभी से पूछताछ के बाद आगामी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
उधर गुरुग्राम में सीएम फ्लाइंग ने छापेमारी करते हुए फर्जी कागजात बनाने वाले गिरोह का भंडाफोड़ किया है। बताया जा रहा है कि आरोपी 2 से 3 हजार में असली कागजात से छेड़छाड़ करते हुए नकली voter card, PAN card, Aadhaar card जैसे कई अहम कागजात बनाते थे और अधिकारियों ने आरोपियों के पास से laptop, computer, hard disk, pen drive काबू कर लिया गया है और पुलिस ने इस मामले में 2 आरोपियों को गिरफ्तार किया है। उधर पानीपत के शिवा गांव में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला। दरअसल एक कार चालक ने ऑटो को टक्कर मार दी थी। इस हादसे में एक व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई। घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल में भिजवाया। उधर नगरपालिका कर्मचारी संघ हरियाणा की रोहतक इकाई के प्रधान संजय बिडलान, उसकी पत्नी और बेटे पर पाड़ा मोहल्ला में लाठी डंडों से हमला कर दिया गया। इस मामले में ओल्ड सब्जी मंडी पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवाई गई और वहीं मोहल्ला निवासी संजय बिडलान का कहना है कि रविवार सुबह वह गली में जा रहा था। इस दौरान पड़ोस में ही रहने वाले सतपाल टांक ने उसके साथ गली गलौज की और विरोध करने पर उस पर हमला कर दिया। उधर अवैध निर्माण के मामले में पुलिस ने निर्माणाधीन बेसमेंट के मालिक और ठेकेदार के खिलाफ मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि अगर समय रहते अवैध रूप से हो रहे निर्माण कार्य पर रोक लगाई जाती तो इस हादसे को रोका जा सकता था। बताया जा रहा है कि बीते दिनों नगर परिषद ने शहर में अवैध रूप से बनी 4 दर्जन से अधिक इमारतों के मालिकों को नोटिस जारी किया था, लेकिन कुछ दिन बाद ही मामला शांत होता दिखाई दे रहा है। शहर में लगातार अवैध इमारतों का निर्माण हो रहा है। उधर पलवल शहर थाना क्षेत्र स्थित आलापुर गांव में दो पक्षों के बीच किसी बात को लेकर आपस में झगड़ा हो गया। दोनों तरफ से जमकर लाठी डंडे और कुल्हाड़ी चले, जिसमें करीब दर्जन भर लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं झगड़े का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। फिलहाल पुलिस ने मामले में दोनों पक्षों की शिकायत पर करीब 2 दर्जन लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है।
उधर रेवाड़ी पुलिस ने दुकान का ताला तोड़कर सरसों चोरी करने के मामले में कार्रवाई करते हुए दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिनकी पहचान रेवाड़ी जिले के गांव नूरपुर निवासी राजेश शर्मा और राजस्थान के अलवर जिले के गांव बलडोद निवासी मोतीलाल के रूप में हुई है। पुलिस ने शिकायतकर्ता उधम सिंह की शिकायत पर अज्ञात चोरों के खिलाफ मामला दर्ज करते हुए जांच शुरू की थी। रतिया के श्री दशमेश गुरुद्वारा साहिब में देर रात एक व्यक्ति नशे की हालत में श्री गुरु ग्रंथ साहिब के पास गद्दी पर जाकर बैठ गया, जिसकी सूचना मिलने के बाद लोगों ने आरोपी को पुलिस के हवाले कर दिया, जिसके बाद पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज करते हुए आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। उधर शाहाबाद में एक तेज रफ्तार वोल्वो बस अनियंत्रित होकर दो गाड़ियों के ऊपर पलट गई। इस हादसे में कई यात्री घायल हो गए हैं, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवा दिया गया है। उधर पुलिस कर्मचारी ट्रैफिक को डाइवर्ट करने में लगे हुए थे। इस दौरान एक तेज रफ्तार बस अनियंत्रित होकर दो गाड़ियों पर पलट गई। इस हादसे के बाद बस चालक मौके से फरार है। गोहाना जिले के बड़ौदा रोड पर एक रिक्शा अचानक अनियंत्रित होकर पलट गया। दरअसल ये हादसा रिक्शा चालक के संतुलन खोने से हुआ है और कई लोग इस मामले में घायल हुए हैं। उधर गुरुग्राम के बादशाहपुर में ज्वेलरी शॉप की छत का जाल काटकर चोर करीब 37 किलो चांदी और 25 ग्राम सोना लेकर फरार हो गए। बताया जा रहा है कि चोरी की ये वारदात सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है और दुकान के मालिक का इस मामले में यह कहना है कि पुलिस थाने में शिकायत दर्ज करवाई गई और फिलहाल पुलिस सीसीटीवी की सहायता से आरोपियों की तलाश में जुटी है। उधर पानीपत में नाबालिग से दुष्कर्म के मामले में चांदनी बाग थाना पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। मामले की जांच कर रहे एएसआई रमेश ने जानकारी देते हुए बताया कि बीते कुछ दिनों पहले चांदनी बाग कॉलोनी में एक नाबालिग लड़की के साथ गौरव नाम के एक युवक ने दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया था और परिजनों की शिकायत पर जांच में जुटी पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर आगामी कार्रवाई शुरू कर दी है।